वॉर्स में क्या क्या इंक्लूडेड है? Rohilla war 1774 and first Anglo Maratha war 1776 and second Anglo Maratha war 1780 ठीक है। तो 1776 टू 82 एंड 1780 टू 84 यानी कि छः साल ये चली और चार साल ये चली, ठीक है। तो क्वेश्चंस में कई बार ये भी आता है फ़र्स्ट एंग्लो मराठा वॉर कब हुई, ठीक है। तो आप ये याद रख सकते हैं कि 1776 में स्टार्ट हुई थी और उसके चार साल बाद 1780 में हमारी एंग्लो मैसूर वॉर सेकंड वाली हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे फ़र्स्ट एंग्लो मराठा है और इधर फ़र्स्ट सेकंड एंग्लो मैसूर है, ठीक है। और रोहिला वॉर है जो कि 1774 में हुई थी। थोड़ा सा आप रिवीजन करते रहेंगे तो आप यूज टू हो जाएँगे इनको याद रखने में। फिर है लॉर्ड कॉर्नवालिस 1786 में आए। तो एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं पिछले वाला, ठीक है। तो हमने क्या किया था कि governor of Bengal, governor general of Bengal में 1774 में सबसे पहले कौन आया था? वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है। Warren Hasting was the first 1774 में, 1774 में, ठीक है। फिर वो क्या लेके आए? रिवेन्यू रिफॉर्म्स, जुडिशियल रिफॉर्म्स, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन भी आ जाए मेंस में वॉरेन हेस्टिंग के ऊपर तो आप लिख सकते हो कि उनकी वजह से, अगर आपको कीवर्ड्स भी याद है ना कि रिवेन्यू रिफॉर्म्स वो लेके आए, जुडिशियल रिफॉर्म्स वो लेके आए, ठीक है, तो आप आप और भी याद करके लिख सकते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। कीवर्ड्स आर इम्पोर्टेंट, ओके. अब इन्होंने वॉरेन हेस्टिंग 1774 में आए, फिर कौन से एक्ट के थ्रू आए? रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू आए। फिर इन्होंने इंट्रोडक्शन लिखा, ठीक है, किसका? गीता का लिखा जो कि चार्ल्स विल्किंस ने लिखी थी, ठीक है। फिर इन्होंने Asiatic Society of Bengal with William Jones बनाई। फिर ये रिवेन्यू रिफॉर्म्स लेके आए जिन्होंने, जिसमें इन्होंने लैंड रिवेन्यू का कलेक्ट किया, ठीक है, और बंगाल को डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड कर दिया इन्होंने, ठीक है, और कलेक्टर्स का अपॉइंट किया उस लैंड रिवेन्यू को क्या करने के लिए, कलेक्ट करने के लिए। फिर जुडिशियल रिफॉर्म्स लेके आए वॉरेन हेस्टिंग, दीवानी और फौजदारी अदालत बनाई इन्होंने, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। फिर सदर दीवानी एंड निज़ामत अदालत बनाई कलकत्ता में, और फिर इन्होंने हिंदू और मुस्लिम लॉज को रीडिफाइन किया, और एक ट्रांसलेशन ऑफ कोड संस्कृत में आया 1776 में, जिसको कोड ऑफ जेंटो लॉज भी कहते हैं, ठीक है। फिर वॉर्स हुई, Rohilla war, Anglo first Anglo Maratha war 1776, ठीक है। जब वॉरेन हेस्टिंग आए थे 1774 में, ठीक है, तो उसके दो साल बाद फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर हुई और second Anglo Maratha, second Anglo Mysore war कब हुई? 1780 में, ओके।
फिर आपके हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस जो कि 1786 में आए और 93 तक रहे, ठीक है। तो आप एक याद रख सकते हैं कि ये जो सीरीज़ चल रही है ना, ये 17 वाली चल रही है, ओके। तो आप जब भी स्टार्टिंग से याद करने लगे किसी एग्ज़ाम में कि पहले कौन आया, तो आप एक बात हमेशा याद रखना कि जो सीरीज़ स्टार्ट होती है ना इनकी, वो 17 से स्टार्ट होती है, ठीक है। 1757, फिर 1772, फिर जो वॉर्स हुई 1776 में हुई, फिर सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर कब हुई, 1780 में हुई, ठीक है। तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हो। फिर ये लॉर्ड कॉर्नवालिस जो 1786 में आए, first person to codify laws in 1793, ठीक है। तो ये पहले इंसान थे, ये जो फर्स्ट होता है ना हिस्ट्री में, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो जो कोड है उसने सेपरेट किया रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को, ठीक है, और from the administration of justice, it's a important line, ठीक है, कि किसी ने लॉज को कोडिफाई किया, ठीक है, कोड ने क्या किया, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को हमारे उसको सेपरेट किया, किससे, जस्टिस से सेपरेट किया, ठीक है। इसका मतलब ये है कि पहले ये दोनों चीज़ें सेपरेटेड नहीं थी 1793 से पहले, ठीक है। तो created post of district जज and introduced permanent settlement in Bengal, very important line कि परमानेंट सेटलमेंट कौन लेके आया था, परमानेंट सेटलमेंट कौन लेके आया था बंगाल में, 1793 में लेके आए थे कॉर्नवालिस, ठीक है, ओके। और डिस्ट्रिक्ट जज की पोस्ट भी इन्होंने बनाई थी, ठीक है। और इनको father of civil service in India भी कहा जाता है। और आपको ये चीज़ें फैक्ट जो होते हैं ना, उनको मगअप करना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो भूल जाते हैं and we got confuse in exam. तो उनको थोड़ा आप निमोनिक्स बना के भी याद कर सकते हैं। जैसे कॉर्नवालिस है तो इनको father of civil service in India बोला गया, तो सी से कॉर्नवालिस एंड सी से सिविल सर्विसेज। तो आपको क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि who was the father of civil services in India, तो आपको वहाँ पे वॉरेन हेस्टिंग्स, रॉबर्ट क्लाइव ये सब दे रखा होगा। तो आप याद रखना कि जो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, सी से कॉर्न और सी से सिविल सर्विसेज, ठीक है। ये एक निमोनिक हो गया आपका, तो आप ये चीज़ कभी नहीं भूलेंगे, कभी भी नहीं, ठीक है, ओके। और फिर इसी तरह से आप बंगाल के लिए भी याद कर सकते हैं कि फर्स्ट गवर्नर जनरल जो थे बंगाल के वो कौन थे, वॉरेन हेस्टिंग। अब ये कैसे याद रहेगा कि वॉरेन हेस्टिंग ही थे, तो डब्ल्यू से वार्निंग एंड डब्ल्यू से वॉरेन हेस्टिंग और डब्ल्यू फिर बंगाल, तो डब्ल्यू डब्ल्यू बी। क्यों? वॉरेन जो थे वो एक वार्निंग की तरह आए थे बंगाल में, क्यों? क्योंकि उन्होंने हमारे बंगाल को सेपरेट किया था, ठीक है, ओके। मुस्लिम लॉज बनाए थे, ठीक है, एक कोड ऑफ जेंटो लॉज लेके आए थे, दीवानी राइट्स बनाए थे, अदालत बनाई थी, ठीक है, और लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए इन्होंने ऑफिशियल्स बनाए थे, ठीक है। बंगाल को इन्होंने डिवाइड कर दिया था डिस्ट्रिक्ट्स में, ठीक है।
तो डब्ल्यू से वार्निंग, डब्ल्यू से वॉरेन और बंगाल के ये फर्स्ट गवर्नर जनरल थे, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। कॉर्नवालिस से हमने देख लिया कि वो क्या थे, father of civil service in India, और परमानेंट सेटलमेंट कौन लेके आए थे बंगाल में, वही लेके आए थे, ओके। और वही पहले पर्सन थे जिन्होंने लॉज को कोडिफाई किया था। अब कॉर्नवालिस से C, C to C laws, ठीक है, कोडिफाइड लॉज, ठीक है, और उन्होंने इसी तरह से रिवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को और जज, जस्टिस को सेपरेट किया, ठीक है। और क्या किया उन्होंने, परमानेंट सेटलमेंट लेके आए वो बंगाल में, ठीक है। ये परमानेंट सेटलमेंट के लिए न्यूमोनिक्स मैं अभी नहीं बना पा रही हूँ, अगर आप बना सकते हैं तो मुझे भी बताना, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब वॉर्स की बात आ गई। देखो ये जो वॉर है ना, ये आपको हर जगह इरिटेट करेगा, ठीक है। पूरी हिस्ट्री में जब हिस्ट्री एक तो होता ही बोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है। जैसे कि जो मेडिकल बैकग्राउंड से होते हैं बच्चे या फिर you know BTech की साइड से होते हैं, बहुत कम बच्चे होते हैं जो आर्ट साइड से, जिनको हिस्ट्री पढ़ने की आदत होती है, लाइक मेडिकल वालों को मेडिकल मेडिसिन्स पढ़ने की आदत होती है, उसी तरह से। तो ये जो वॉर्स है ना, ये आपके नाक में दम हमेशा करके रखेंगे तो अच्छा होगा कि आप इनको साथ में एक पेज पे लिख लें, ठीक है। मैं स-, जितनी भी वॉर्स हुई हैं इसमें वैसे दे ही रखा होगा लिस्ट में, ल्यूसेंट जीके में, तो इन सारी वॉर्स को ना एक बार नंबर से हम याद करेंगे ताकि हमें कभी कंफ्यूजन ही ना क्रिएट हो कि फर्स्ट एंग्लो मराठा कब हुई, सेकंड एंग्लो मैसूर कब हुई, थर्ड कब हुई, ठीक है। वैसे अब अभी हम यहाँ भी याद करेंगे। और ल्यूसेंट जीके की सीरीज़ बनाने का मेरा मेन एम यही है कि बार बार मुझे और आपको दोनों को जब एक चीज़ को बार बार रिपीट किया जाता है तो वो हमें लर्न हो जाती है, ओके।